आप सभी के साथ सेयर करने जारी ही हूँ फुल गोवी का बिल्कुल अलग तरीका से नई नास्ता जो खाड़े में आपको बहुत ही टेश्टी और चटपटा सा लगी है तो बच्चे को यह बड़ी सभी को यह पसंद आएगा अगर बच्चों को फुल गोवी पसंद नहीं है खाना ताफिस नास्ते को एक पर घर पर मेरे तरीके से चरूर से ठ्राई किजिएगा तो चली समस्दा रेस्पी को सुरू करती हूँ दो कप यहां पर आटा लिया है स्वादन सार नमग डाला है थोड़ा तापाने डालके इसे सक्त दोर त्यार कर लिए हो तो ज्यादा सक् अब मैं इसे बीना पानी डाले हुए पीस लूँगी आप चाहे तो फुलगवे को कद्रू कस्वी कर सकते हैं लेकिन आप इस तरह से करेंगे तो आपको मेहनत कम लगेगी यह देखे दरदरा बिलकुल पिसा गया है तो इसे मैंने बरतन में निकाल लिया है उपर से मैंने प्वाल के हो मसला हुआ अलू डाला है स्वादर सा नमक थोड़ा सा इसमें लाल मिच का पॉडर चिली फ्लेक्स और यह मैंने मैगी का मसाला डाला है इससे फ्लेवर है जो इस नास्ते में बहुत ही अच्छा आता है अगर होगा तो फ्रेंस चरू डालिएगा नहीं तो इस तिरह से सारा में त्यार कर लेती हूँ तो यहाँ पर मैंने निम्बू का साचा लिया है और दोने साट में अच्छे से तेल लगा दिया है लोई को डाल दिया और इस तरह से आपको इसी दाबना है यह देखे अभी बिलकुल नया सा एक डिजाइन है जो बनकर रेडी हो गय होंगे और इसा इस तरह से हलके हलके हाथ से दाबते हुए यह देखे ओ यह अच्छे इस तरह से दाब दिजेगा ताकि मिज्च रन जो पाहर ना निकले और इस तरह से सारा मैं रेडी कर लेती हूँ यहाँ पर सारे मैंने बना लिया है पानी गरम हो गया था तो पानी के अ दल दिया है उसे मेडियिय PrzyWhy 6 ze 7 मिनत तक पकने देंगे है के यहां पर 6 मिनत हो गया है और यह देखे dances पकर प्लować का अज़ते दन कर दो और इसे निकाल लेती हूँ पर छुए इसी चत पटा ठर है करती हो इसे खाने में वाधी यह श्रकता सा लगए God आप चाहते इस नास्ते को ऐसे भी खा सकते हैं तो थोड़ा सा मैं तरका लगा दिती हूँ एक चमस तेल डाला है सरसो का धाने डाले है थोड़ा सा मैंने यहाँ पर फल्दी पौडर लाल मिच का पौडर तो मैंने धनिया पौडर डाला है मसालों को जो अच्छे से भूंज इस नास्ते को इसमें मैंने डाल दिया और इसे भी दो तिन मिनद तक मिला कर भूंज लेती हूँ इस तरह से भूंजने से फ्रेंस इसमें से टेस्टे पहुत ही अच्छा आता है तो अच्छे से पहुंजा गया तो उपर से मैंने चटपटा फ्लेवर के लिए चाट मसाला इसे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा तो बिल्कुल ही रेडी हो गया है तो मैं आपको सब करके दिखाती हूँ यकिन माने फ्रेंस और इस रेस्पी को एक पर घर पर मेरिते के से चरूर से ट्राइ किजेगा आपर चना दाल का चटनी के साथ सब किया है इसका जो मैं व मुझे आगे बढ़ने में प्लीज आप लोग सपोर्ट करें